मद्य पिधेश में किसानों को लेकर स्यासत लगाता गर्माती जा रही है इसी कड़ी में आवो बीजेपी ने एक बार फिर कमलनाथ सरकार पर निशान असादा गये इन बाव में मेडिया से रूबरों हुए दो दकेंडरी मंत्री और भाज़वा के वरिष्ट नेता मिक्रम वर्मा ने किसानों को लेकर सरकार पर वादा किलाफी के आरोप लगाए मिक्रम वर्मा ने कहा कि अब तो कर्ज माफी का वचन निभाए सरकार कॉंग्रिस ने अपने वचन पत्र में कहा था सभी के सानों का दो लाग तक कर्ज माफ करेंगे बैंकों का चालू एवं काला तीत कर्ज शामिल रहेगा कॉंग्रिस के तग कालिग राश्टिय अधिया श्राओंधरानी ने बादा किया कि सरकार बंते ही 10 दिर में कर्ज माफ कर देंगे नहीं कर्ज माफ नहीं हुआ और नहीं मुक्की मंत्री बढ़ ले गए मद्ञेवर्य देशी कमलनाथ के ने तरत्व वाली कायूने सरकार 25 प्रतिशत किसानों की भी कर्ज माफ नहीं करताई है इस कारण किसान वरोसे में फसल भीमा संगित आने सुविदाओं से भी बंचित आ गया गे कौंगिस ने अपने वचन पत्र में 0% योज़ना का वास्तिविक लाब देने का वचन दिया था खड़ी प्रेड की डियू डेट 31 दिसम्बर पय करने का वादा किया था लेकिन ऐसा अभी तक नहीं किया मद्य बिदेश के किसान को काला पीत गोशित कर बेंड ब्याज सभित कर्ज की वसुनी की जा रही है तदा किसानों को सहकारी एवम राष्टिक्रत कोने रिन वित्रन भी नहीं हो पा रगागे वित्त कोशन नहीं होने से किसानों का काम कभावित हो रगागे घदी खरशी का काली है अन्य कि अद्रिस्टे के जिसके पहरे किसाना होगा रिस्वाट के लिया हो को अपको मेर्य सभित को चाहती है ज्यादा ज्यादा कर्सी रहता ता को पहरे के में धी परावर नहीं है सबसे पराज होता निसका होता है तो के दर्टेटर से कुछी है जो भी गरुदिया है वो मद्धर सबकार के सबेट पर आत्राद करके दिवाट आत्राद करते हैं